हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय Nishthur anukanpa। ये एक कहानी है बच्चों। झूठी शान शौकत कर दिखावा करने का क्या परिणाम होता है? किसी को सही मार्ग दिखाने के लिए हम क्या प्रयास करते हैं? अपना सच्चा हितैषी हम किसे मानते हैं या फिर मानेंगे? तो बच्चों, इन सभी बातों पर आप एक बार विचार जरूर कीजिएगा। आइए पढ़ते हैं आज का पाठ परिचय। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने दर्शाया है कि खानदान की इज्जत बचाने के लिए चार भाई कोई कामकाज नहीं करते। उनके घर आया अतिथि यह स्थिति देखकर उन्हें सबक सिखाता है। वह उनकी मामूली सी आय का स्रोत भी नष्ट कर देता है। अतिथि की यह निष्ठुरता उनका जीवन ही बदल देती है। तो आइए पढ़ते हैं कहानी। किसी शहर में एक कुलीन परिवार रहता था। उस परिवार में चार भाई थे। परिवार की जायदाद और धन दौलत बर्बाद हो चुकी थी। चारों भाई हुनरमंद और पढ़े लिखे थे, फिर भी वे अपनी खानदानी इज्जत के कारण कहीं कोई नौकरी या काम धंधा नहीं करते थे। घर की गरीबी दिनों दिन बढ़ रही थी। घर की स्त्रियों के आभूषण भी लुके छिपे कम दामों में बेच चुके थे। आखिर वह स्थिति आ गई थी जब घर में कुछ नहीं बचा और खाने पीने के लाले पड़ने लगे। अब क्या किया जाए? उनके घर के पास बगीचे में सहिजन का एक पेड़ था। उसके फलने का मौसम था। लंबी लंबी और हरी हरी सहजन की फलियां डालियों पर लटक रही थी। जब शाम हो जाती और चारों तरफ कुछ सन्नाटा छा जाता तो उन चारों भाइयों में से कोई एक उस पेड़ पर चढ़ जाता और फलियों को तोड़कर नीचे गिरा देता। कुछ रात बीते एक कुंजडिन आती और सहजन की फलियां खरीद कर ले जाती। इससे जो थोड़े से पैसे मिल जाते उन्हीं से उस परिवार का निर्वाह होता। यानी कि वो चारों भाई काम करना ही नहीं चाहते थे, क्योंकि बहुत टाइम पहले से ही उनके घर में इतनी धन दौलत थी कि उनको काम करने की आदत ही नहीं थी। लेकिन जब गरीबी आई तो उन्होंने तब भी सोचा कि जो पेड़ है उसकी जो सहजन की फलियां हैं बस उनको ही तोड़कर बेचें और जो पैसा है उसी से गुजारा करें। दिवाली के बाद एक दिन उनका एक रिश्तेदार उनके घर आया। उसे इन लोगों की बुरी दशा की जानकारी न थी। जब भोजन तैयार हुआ तो बड़े भाई ने बहाना बनाया, आज मेरा सोमवार का व्रत है, मैं खाना नहीं खाऊंगा। दूसरे ने कहा, मेरे पेट में दर्द उठ रहा है, डॉक्टर ने खाने को मना किया है। तीसरे भाई का कहना था कि उसे अपने दोस्त के घर दावत में जाना है।
अतः वह उनमें शामिल न हुआ तो बुरा मानेगा। सबसे छोटा भाई घर में आए हुए मेहमान के साथ खाना खाने बैठा। दो थालियाँ लगाई गई। जब दोनों जन खाने बैठे तो बूढ़ी माँ मेहमान से खाने का खूब आग्रह करती रही, लेकिन उसने अपने छोटे लड़के को जरा भी ना पूछा। वह लड़का भी सदा हुआ था। कोई चीज परोसी जाती इससे पहले ही हाथ हिलाकर कह देता, मुझे नहीं चाहिए। इस तरह दो बार भोजन करने पर मेहमान ताड़ गया कि ये लोग गरीबी के शिकार हो रहे हैं। फाकाक्षी के मारे घर की हालत खराब है, खाने पीने की तकलीफ बढ़ गई है, फिर भी इन्हें फिक्र नहीं है। किसी तरह उस रात का खाना खाकर वह मेहमान बरामदे में सो गया। सो क्या गया, उसने सोने का ढोंग रचा। करीब दस बजे रात को वह कुंजड़िन आई। बड़े भाई ने बड़ी सावधानी से बिल्ली की तरह दबे पैरों से पेड़ पर चढ़कर सहजन की काफी फलियाँ तोड़ी। कुंजड़िन जानती थी कि इस वक्त उनकी गरज है, वह दो जो दाम देगी वही ले लेंगे, ज्यादा पैसा उससे ना मांगेंगे। जब बड़ा भाई टोकरी में सहजन की फलियाँ लेकर कुंजड़िन के पास आया तो उसने दाम कम दिए और कहा, आजकल सहजन की मांग नहीं है, मुझे भी बाजार में लाभ नहीं मिलता, अब मैं तुमको पहले की तरह ज़्यादा कीमत नहीं दे सकती, तुम्हारी गरज हो तो दाम लो, नहीं तो मैं चली। बड़े भाई ने मुंह पर हाथ रखकर कहा, तुम जितना देना चाहती हो दो, मगर जोर से मत बोलो। बरामदे में हमारे मेहमान सो रहे हैं, जाग जाएंगे। कुंजड़ी ने इस मौके का लाभ उठाकर उन फलियों के दाम और भी घटा दिए। लाचार होकर बड़े भाई को उतने ही पैसे लेने पड़े जितने कुंजड़िन ने दिए। कुंजड़िन चली गई। चारपाइयों पर सब लोगों के जोर जोर से खर्राटे सुनाई पड़ने लगे। एकमात्र मेहमान अब भी जाग रहा था। वह दूरदर्शी तो था ही। उसने सोचा, यह कितना अच्छा प्रतिष्ठित खानदान है। झूठी और बनावटी इज्जत के ख्याल से ये नौजवान लड़के खाने पीने की तकलीफ बर्दाश्त कर रहे हैं और इस मामूली सहजन के पेड़ के भरोसे अपना गुजारा कर रहे हैं। वह चुपचाप उठा, बरामदे के कोने में पड़ी कुल्हाड़ी उठाई और बिना किसी आहट के सहजन के पेड़ के पास पहुंचा। पेड़ को जड़ के पास से काट कर धरती पर गिरा दिया। फिर पांव फटने से पहले ही नीम अंधेरे में मेहमान उस घर से चल दिया। सवेरा हुआ, बड़े भाई ने उठकर देखा कि मेहमान बरामदे से गायब है और बगीचे में सहजन का पेड़ कटा पड़ा है। घर को सहारा देने वाले किसी बुजुर्ग के मरने से जो मातम छा जाता है वैसा ही उस परिवार पर छा गया, क्योंकि वही एक पेड़ जो था एकमात्र उनका सहारा था। चारों भाइयों को माँ कहने लगी, यह दुष्ट मेहमान कहाँ से आया था? यह रिश्तेदार नहीं, मेहमान नहीं, पिछले जन्म का हमारा दुश्मन था। अगर इसे हमारी बुरी हालत पर तरस आ रहा था तो चुपचाप हमारे घर आठ दस मन अनाज भेज दिया होता। हमारे परिवार के एकमात्र सहारे सहजन के पेड़ को इसने क्यों काट डाला?
बड़े भाई ने माँ से कहा, अम्मा, जब तक हमारा बस चला, घर की पुश्तैनी इज़्ज़त बचाई। न किसी की नौकरी की, न किसी के आगे हाथ फैलाए। मगर आगे गुजारा चलना मुश्किल है। कहीं ना कहीं काम ढूंढना ही पड़ेगा। उस बस्ती में चारों भाइयों की अच्छी इज़्ज़त थी। अपने खानदान और अपनी ईमानदारी के लिए वे काफ़ी प्रसिद्ध थे। जहाँ जाते वहीं लोग उनसे अच्छा बर्ताव करते। एक बड़े धनी मानी सज्जन ने बड़े भाई को अपने यहाँ नौकरी पर रख लिया। अन्य भाई भी कहीं ना कहीं लग गए। एक साल बीत गया। चारों की हालत अच्छी हो गई। घर का कामकाज भी ठीक चलने लगा। घर में दूध घी की कमी नहीं रही। दूसरी दिवाली आई, वह मेहमान फिर उनके घर आया। उसने कबूल किया कि आँगन का वह पेड़ उसी ने कुल्हाड़ी से काट गिराया था। उस कठोर कर्म के पीछे उसके दिल में नेक नीति थी। कोई खराब इरादा ना था। घर के लोग भी अच्छी तरह जान गए थे। उन चारों भाइयों ने बड़े प्रेम से अपने मेहमान की खातिरदारी की और उसे विदा करते समय कहा, उस दिन आपने हमारा सीज़न का पेड़ नहीं काटा, मानो हमारी काहिली और बदकिस्मती को काट कर फेंक दिया था। अगर आप हम पर तरस खाकर उस पाँच दस मन अनाज हमारे घर भेज देते तो हम और भी नीचे गिर जाते, पूरे बुजदिल बन जाते। आपने हमारे आँगन के पेड़ गिराकर हमारी गिरी हुई किस्मत को ही ऊँचा उठा दिया। दुनिया में भाई बंधु हो तो ऐसे हो। तो बच्चों, यह एक छोटी सी कहानी लिखी काका कालेकर ने और इस कहानी के माध्यम से उन्होंने बताया कि काम करना कितना ज़रूरी है। काम करके जो हम पैसा कमाते हैं उससे हम चाहे थोड़ा ही कमाएँ, लेकिन हमें खुशी मिलती है। निठल्ले बैठकर कुछ नहीं होता, सिर्फ जितना हम गरीब हैं उतने और गरीब हो जाते हैं। इस कहानी से हमें यही सीख मिली कि निरंतर काम करते रहें और अपनी स्थिति को सही बनाएँ। आइए पढ़ते हैं लेखक परिचय। काका कालेलकर का जन्म 1 दिसंबर अठारह को महाराष्ट्र के सतारा नगर में हुआ था। उनका पूरा नाम दत्तात्रेय बालकृष्ण कालेकर था। गांधी जी के निकटतम सहयोगी होने के कारण ये काका नाम से जाने गए। इनकी पुस्तकों का अनेक भारतीय भाषाओं में अनुवाद हुआ। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं संस्मरण यात्रा, धर्मोदय, हिमालयनो प्रवास, लोकमाता, जीवनो आनंद, अवनर नावर। इन्हें गुजरात में हिंदी भाषा के प्रचार की सफलता का श्रेय दिया जाता है। इन्होंने मंगल प्रभात नामक साप्ताहिक अखबार का संपादन भी किया था। 21 अगस्त 1981 को इनका निधन हो गया। तो ये थे काका कालेकर। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।